तो देख सकते हो गाईस थोड़ी दिर में कितना मस्त फ्लेवर आ चुका है इसमें देन भी विल मिक्स इत आहा नीचे से पकरने और यह यार तो गिर जया तो गाई देख सकते हो अभी हमने अपने पूरे चिकेन को एक साथ लगा लिया है और इसको फाइनली चिकेन फ्राइ भी बन आ तःबो तत्यार हो चुका है और पीच उपछाव्य종 की डेख में देख स्थख मत्त श्रेत माने खाही है कि हम पते हमारि हांडी एर वह पतला बोर भी चिछ कते है Alez ने चमव मुझाना ही पाई मैं कि हांडी बाध समने सकाए कि में हंटे नोप अब आध वह अधी में जबता होता है टा ten प्र अदूर्श डिए छाए घर सभी अभर सब्रेडिय कि कहा सो चुला पर कैसे बनाए जाता है फिलाल अमने इंग्रीडियोंट्स ले लिया है उदर देख सकते उप्याज है उदर मिर्च है और इधर ये मसाला तेल रहा हमारा ईब अभी यह उड़ेगा, इसमें क्योंकि पानी था और मैंने रख दिया था इसको पानी में रखने के वजय से क्या हो रहा है थूरा, थोरा सा पानी रखा हुआ था ना तेल में अब फिलाल इसमें डालते हैं, जीरा और मिर्च दोनों, एक साथी डाल दिया है, अब इसके थोड़ा सा बहुनते हैं, उसके बाद इसमें प्याज आदम करेंगे, पानी के बज़े से का हुआ है, वाँ परे, पुरा एजनम उड़ने लगा पट-पट-पट-पट-पट करके, हम इसमें अपना डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज करेंगे, इसको फिर डाले के बाद, प्रिल्याज मैं टूले पर क्यो बनादा हुआ करेंगे, आप लोगोके लिए मेरी मम्मी बोलीगी कि दाना लो किचेन में, बट मैंने कहां नान- ըान- बनाऊंगा चूले पे बनाऊंगा तब तो आप लोगों को देखने में मज़ाएगा लेकिन आप लोग क्या करते हो चैनल को सब्सक्राइब भी बने करते हो और यूजे को लाइक भी ने करते हो ऐसा क्यों करते हो बस आप से तो एक ही चीज मांगा है मैंने इतना मेहनत करके ह ही अपने चेहरे पर लगाएं थे लूबेरा जिल और साफ किया था और आप फिर से देखो चेहरा गंदा हो रहा है इस धूमें की वज़े से फिलाल तो अभी फ्लेम देख रहा हूं कितना तेज चल रहा है यह लगब लगब मुझको लगता है बीस मिनट के अंदर चिकन पक क सकते हो फिलाल हम इसको अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे सब्सक्राइब मुझको सब्सक्राइब तो देख सकते हो गाइस थोड़ी दिर में कितना मस्त फ्लेवर आ चुका है इसमें एक नंबर लग रहा है देखने में अब और नीचे से आग भी पूर आपने जोरो सोरो प तो इसलिए आप टो चैनल को सब्सक्राइब करके रखना नव इस टाइम टू एड़ मसाला इसमें देख सकता है जिंगर गार्ली पेस्ट है धनिया है नमक है सब चीज है इसमें जो भी मसाला होता है नॉर्मल सा मसाला इसको डालते है इसमें डाल दिया है देन बीविल मिक सिट अच्छे से पुड़ा मिलाएंगे एकदम अब यह से फ्लेवर इतना विजोर आगया है तो कुछ कहां नहीं जा सकता है इसमें अब हम लोग एड़ करेंगे थोड़ा सा मीड मसाला और थोड़ा सा गरम मसाला पूरा सा गरम मसाला डालेंगे आधा पकेट के लगवग नहीं पूरा डाल देता हूँ एक पकेट रहे तो ज्यादा सब्सक्राइब अब इसको बाड़ी है टेस्ट करने का तो टेस्ट करेंगे हम तो आपको बताएंगे ज़रूरा और आप भी ऐसे भी हार स्टाइल में च चुले पर ट्राई जरूर कीजेगा क्योंकि राख वाक जाएगा तभी तो और्गैनिक चिकन बनेगा और टेस्टी भी बनेगा चलिए फिलाल टेस्ट करते हैं इसको वह चिकन तो बनके तयार हो गया अब हम अपने सीक में चिकन को लगाते हैं जो भी चिकन को मैंने थोड रखते हैं यहां पे एक मिनट गाइस इस पे धुआ नहीं लगना चाहिए देखिया फिट हो चुका अब धीरी दीरी यह पकते रहेगा धीर खके और इसको फ्राई ही कर देते हैं चलिए फिलाल प्राई करते हैं ओप फिलाल चिकन को पैन पे ही सेखते हैं और खाकर पूरा गी का फ्लेवर आ रहा है और मजा आ गया है और थोड़ा से इसको मैंने धुमा लगा दिया था स्टाफिंग में जोगदम सुनाइरा सुनाइरा स्वाद आ रहा है तो गाइस देख सकते हो कितना खुबशूरत लग रहा है अब इसको टाइम है टेस्ट करने का तो टेस अब रुकिये अब देखते हैं खाके कैसा लगता है वह एक नमबर आप चिकन फाइव इचेश कर लेते ता साथ मजा आ गया एक नमबर अब भी लोग ऐसा बनाईए और हमारे चल्म को सब्सक्राइब कीजिए मिल देख किसी नए वीडियो में किसी इंट्रेस्ट